जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Sampurn gkgs चैनल पर। साथियों, अभी के क्लास में हम देखेंगे bihar SSC inter level की जो नई वैकेंसी निकल करके आई हुई है, जिसका एग्जाम आप लोग का मार्च में ही होने वाला है। तो आप लोग थोड़ा अच्छे से तैयारी करिए, जमकर तैयारी करिए। तो देखिए, अभी की क्लास में हम देखेंगे रुक्मणी पब्लिकेशन का ये बुक है बीएसएससी के लिए, और जिसका हम लोगों ने 23 तक पहले कंप्लीट कर लिया है, 23 सेट हम लोगों ने पहले कवर कर लिया है। और आज का हम लोग का क्लास है जो इस बुक का लास्ट क्लास है, 24 नंबर प्रैक्टिस है। ठीक है, तो आइए इसको स्टार्ट किया जाए। और साथियों, आप लोगों को सूचना दे दें कि आज तो ये जैसे क्लास हम लोग का खत्म हो जाएगा इस बुक का, मगर आप लोगों को जो सर के द्वारा ज्ञान बिंदु जीएस एकेडमी के द्वारा जो पेड कोर्सेज में कराया जा रहा है कोर्स, वो कोर्स का हमने एक क्लास पहले अपलोड किया है, मगर आज से आगे के क्लास को हम कंटिन्यू कर देंगे। और एक सर के द्वारा डेली टेस्ट सीरीज निकाला गया है जो कि आप लोग के हर एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। बिहार दरोगा हो या फिर बिहार एसएससी हो या फिर बिहार पुलिस हो या यूपी पुलिस हो, सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। डेली टेस्ट सीरीज सर के द्वारा निकाला गया है ज्ञान बिंदु जीएस एकेडमी के द्वारा। हम आज से वो क्लास भी आप लोग का स्टार्ट कर देंगे। तो देखिए, अभी का क्लास हम लोग कवर कर लिया जाए। देखिए, पहला नंबर क्वेश्चन है कि ग्राम पंचायत के सरकारी पदाधिकारी कौन है। ग्राम पंचायत के सरकारी पदाधिकारी कौन है? सही आंसर हो जाएगा पंचायत सेवक है। Option number B right answer हो जाएगा। ग्राम पंचायत के सरकारी पदाधिकारी पंचायत सेवक होते हैं। और पंचायत समिति जैसे होते हैं तो पंचायत समिति आप लोग याद रखिएगा कि पंचायत समिति का सचिव जो है बीडीओ होता है। पंचायत समिति का सचिव कौन होता है? तो बीडीओ होता है, इसको आप लोग याद रखिएगा। Next question, second number question, पंचायतों के संबंधित भारत के संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में कितने विषय हैं? देखिए, ग्यारहवीं अनुसूची का विषय पूछ रहा है कि ग्यारहवीं अनुसूची में कितने विषय हैं, तो टोटल 29 विषय हैं, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ग्यारहवीं अनुसूची संविधान में तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा जोड़ा गया था, जिसमें 29 विषय की चर्चा की गई थी, इसीलिए आपका राइट आंसर हो जाएगा 29 विषय, ऑप्शन नंबर डी। अच्छा, आप लोग एक और बात याद रखिएगा कि भारत का सबसे पुराना नगर पालिका जो है ना, मद्रास नगर पा-, मद्रास नगर निगम है। ठीक है, इसको याद रखिएगा, आप लोग का बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण ये पॉइंट है, कई बार पूछ दिया है कि भारत का सबसे पुराना नगर पालिका कौन सा है, तो भारत का सबसे पुराना नगर पालिका मद्रास नगर निगम है। Next question, third number question, केंद्रीय सरकार का उच्चतम सिविल अधिकारी कौन है? केंद्रीय सरकार का उच्चतम सिविल अधिकारी कौन है? सही आंसर हो जाएगा मंत्रिमंडल सचिव होता है, option number B right answer. देखिए, मंत्रिमंडल सचिव केंद्रीय सरकार का उच्चतम सिविल अधिकारी होता है। और महान्यायवादी, महान्यायवादी यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, महान्यायवादी भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है और इनकी नियुक्ति जो है राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। और भारत का संवैधानिक प्रमुख अगर पूछते कौन होता है, तो भारत का संवैधानिक प्रमुख राष्ट्रपति होता है। ठीक है, next question, four number question, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा देश ब्रिक्स समूह का सदस्य नहीं है? ध्यान दीजिएगा नहीं है तो देखिए श्रीलंका आप लोग का ब्रिक्स समूह का सदस्य नहीं है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए वर्ष 2009 में, कब? वर्ष 2009 में भारत, भारत और रूस और फिर ब्राजील और चीन, भारत, रूस, ब्राजील और चीन ने मिल करके एक नए आर्थिक संगठन ब्रिक्स की स्थापना की थी और 14 अप्रैल 2011 को दक्षिण अफ्रीका उसमें शामिल हुआ था पहली बार, ठीक है। और ब्रिक्स का मुख्यालय पूछते कहाँ पर है तो शंघाई में है। और शंघाई कहाँ है तो चीन में है। तो ब्रिक्स का मुख्यालय कहाँ हो गया? शंघाई, चीन में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा श्रीलंका, क्योंकि श्रीलंका जो है ब्रिक्स का समूह नहीं है। Next question five number question, Bharat में फेडरेशन कप का संबंध किस खेल के साथ है? तो देखिए भारत में फेडरेशन कप का जो संबंध है हॉकी, फुटबॉल और बास्केटबॉल तीनों के साथ है। राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। Next question six number question, Shanghai सहयोग संगठन के सदस्य देशों में फेस्टिवल फिल्मों को बढ़ावा देने के लिए चुनौतियों और संभावनाओं पर चर्चा के लिए शंघाई सहयोग संगठन फिल्म महोत्सव बैठक का आयोजन कहाँ किया गया था? तो देखिए इसका आयोजन जो है मुंबई में किया गया था। Option number B right answer हो जाएगा। शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देशों में फेस्टिवल फिल्मों को बढ़ावा देने के लिए चुनौतियों और संभावनाओं पर चर्चा के लिए शंघाई सहयोग संगठन फिल्म महोत्सव बैठक जो है मुंबई में आयोजित किया गया था। और चालीसवां चालीसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला का आयोजन नवंबर 2022 में दिल्ली में किया गया था। इसको भी याद रखिएगा, आप लोग का पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चालीसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो नवंबर में किया गया था, नवंबर 2022 में दिल्ली में किया गया था, ठीक है, याद रखिएगा इसको, बहुत ही अच्छा पॉइंट है। Next question seven number question, सबसे बड़ा देश का सबसे बड़ा देश कौन सा है क्षेत्रफल में? देखिए क्षेत्रफल में पूछ रहा है तो आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा रूस, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश है कौन सा है? तो रूस है। और भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में सातवां स्थान है, ठीक है, भारत का क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में सातवें नंबर पर है हमारा Bharat. Next question eight number question, frontier Gandhi पद के साथ कौन संबंधित है? फ्रंटियर गांधी पद के साथ कौन संबंधित है? सही आंसर हो जाएगा अब्दुल गफ्फार खां है। Option number C right answer. Khan Abdul Ghaffar Khan को बादशाह खां, फ्रंटियर गांधी, फख्र ए अफगान के नाम से जाना जाता है। और याद रखिएगा आप लोग थोड़ा कि पश्चिमी पश्चिमी सीमा प्रांत में खान अब्दुल खां के द्वारा नमक कानून को भी तोड़ा गया था, ठीक है। पश्चिमी सीमा प्रांत में खान अब्दुल खां के द्वारा नमक कानून को तोड़ा गया था और भारत रत्न प्राप्त करने वाले प्रथम विदेशी नागरिक खान अब्दुल खां गफ्फार ही हैं, ठीक है। और कब प्राप्त किए थे पहली बार भारत रत्न? तो देखिए उन्नीस में प्राप्त किए थे इन्होंने, ठीक है। उन्नीस सौ सतासी में इन्हें भारत रत्न दिया गया था और ये पहले हमारे विदेशी नागरिक थे खान अब्दुल खां जी ने भारत रत्न प्राप्त किया गया था और दिया गया था उन्नीस सौ सतासी में दिया गया था, ठीक है। Next question nine number question, निम्नलिखित में से कौन सितार ए के साथ सितार के साथ सॉरी सितार के साथ संबंधित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सितार के साथ संबंधित नहीं है? तो देखिए आपका राइट आंसर हो जाएगा Ustad Alauddin Khan, option number C right answer हो जाएगा। उस्ताद अलाउद्दीन खां का संबंध जो है सितार के साथ नहीं है। इनका जो संबंध है किसके साथ था? तो इनका संबंध आप लोग का सरोद से है। किससे है? सरोद से है। और अमीर खुसरो को तोताए हिंद कहा जाता है, इसको भी याद रखिएगा, बहुत बार पूछता है। अमीर खुसरो जो यहाँ पर दिया गया है इनको तोताए हिंद कहा जाता है। Next question ten number question, trans Australian railway में टर्मिनल है। ट्रांस ऑस्ट्रेलियन रेलवे में टर्मिनल है, सही आंसर हो जाएगा। देखिए पर्थ और Sydney, option number C right answer हो जाएगा। ट्रांस ऑस्ट्रेलियन रेलवे मार्ग पूर्वी पूर्वी ऑस्ट्रेलिया सिडनी को पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया पर्थ से जोड़ती है। इस रेलवे मार्ग पर ही विश्व का प्रसिद्ध सोना उत्पादक क्षेत्र कुलगार्डी भी अवस्थित है, ठीक है। Next question eleven number question कह रहा है निम्नलिखित में से कौन से कायांतरित शैल है? निम्नलिखित में से कौन से कायांतरित शैल है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा इसका, देखिए नीस और शिष्ट, option number B right answer हो जाएगा। नीस और शिष्ट होगा, शिष्ट और मैं साथियों इसमें थोड़ा सा हमें डाउट लग रहा है। इलेवन नंबर क्वेश्चन हम आप लोग को बाद में बता देंगे, ठीक है। आप लोग टेलीग्राम से थोड़ा सा जुड़ जाइएगा, हम आप लोग को वहाँ पर इसका राइट आंसर बतलाएंगे। थोड़ा सा हमें इसमें कंफ्यूजन लग रहा है, ठीक है, क्योंकि क्या नहीं, हम इसको बाद में बताएंगे, ठीक है। थोड़ा सा इस क्वेश्चन में डाउट है हमारे भाइयों। चलिए आगे बढ़िए, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन को कवर किया जाए। आप लोग थोड़ा सा टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइएगा हमारे छोटे भाइयों छोटी बहनें, जरूर आप लोग टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइएगा, क्योंकि देखिए टेलीग्राम पर हम आप लोगों को सभी का पीडीएफ जो है फ्री में प्राप्त करवाते हैं। और आगे जितने भी क्लास आप लोग के लिए ले ले मारे हैं, बिहार दरोगा मेंस का भी क्लास हम तुरंत स्टार्ट करेंगे। फिर से आप लोग का बीएसएससी का जो पेड कोर्सेज कराया जा रहा है ज्ञान बिंदु जीएस अकेडमी के द्वारा, उसका भी हम आप लोग का क्लास जो है फ्री में ही अपने चैनल के माध्यम से कराएंगे और उसका पीडीएफ भी जो है अपने टेलीग्राम पर आप लोग को उपलब्ध कराएंगे। तो आइए ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। कह रहा है भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण किस नदी पर हुआ था? भारत की पहली बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण किस नदी पर हुआ था? राइट आंसर हो जाएगा दामोदर नदी पर हुआ था। Option number B right answer. Bharat में पहली बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण जो है दामोदर नदी पर हुआ था और दामोदर घाटी परियोजना भारत का प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना है। दामोदर घाटी परियोजना भारत का प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना है। Next question thirty number question, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपना मार्ग बदलते रहने के लिए कुख्यात है? तो देखिए अपना मार्ग बदलते रहने के लिए जो कुख्यात है वो कोसी नदी है। Option number B right answer हो जाएगा। कोसी नदी अपना मार्ग बदलते रहने के लिए कुख्यात है और इसे बिहार का शोक विषाद कहा जाता है, इसे बिहार का शोक कहा जाता है। और कोसी नदी बाएं से मिलने वाली गंगा की सहायक नदी है। कोसी नदी जो है बाएं तरफ से मिलने वाली गंगा की सहायक नदी है। Next question forty number question, ऊंचे क्षेत्रों में लेटेराइट मृदा की रचना होती है। ऊंचे क्षेत्रों में लेटेराइट मृदा की रचना होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा अम्लीय। Option number C right answer. ऊंचे क्षेत्रों में लेटेराइट मृदा की रचना अम्लीय होती है और लेटेराइट मिट्टी का निर्माण जो है भारी वर्षा के कारण हुई निक्षालन प्रक्रिया के कारण होती है और शुष्क मौसम में यह मिट्टी जो है सूख जाती है। लेटेराइट जो मिट्टी है आप लोग का यह जो है शुष्क मौसम में यह मिट्टी सूख जाती है। और भारत में लेटेराइट मिट्टी मेघालय पठार, पश्चिमी तथा पूर्वी घाट के क्षेत्रों में पाई जाती है। भारत में लेटेराइट मिट्टी मेघालय पठार, पश्चिमी तथा पूर्वी घाटी के क्षेत्रों में पाई जाती है। Next question fifty number question करा है निम्नलिखित में से किसको सह्याद्री पर्वतमाला भी कहा जाता है? तो देखिए किसे सह्याद्री पर्वतमाला भी कहा जाता है? सही आंसर हो जाएगा पश्चिमी घाट को। Option number B right answer. पश्चिमी घाट को सह्याद्री पर्वतमाला भी कहा जाता है। Option number B right answer हो जाएगा। Next question sixty number question, भारतीय नागरिकों को विदेशियों को प्राप्त है। भारतीय नागरिकों और विदेशियों को प्राप्त है, यानी कि भारतीय नागरिक और विदेशी दोनों को जो प्राप्त है वो क्या है? सही आंसर हो जाएगा विधिक अधिकार। Option number D right answer. Bharat में विधिक अधिकार भारतीय नागरिकों और विदेशियों दोनों को ही प्राप्त है। और राजनीतिक एवं सिविल अधिकार, देखिए यहाँ पर जो सिविल अधिकार है और ये जो राजनीतिक अधिकार है इसके बारे में बतला रहे हैं। राजनीतिक एवं सिविल अधिकार यहाँ केवल भारतीय नागरिकों को ही प्राप्त है, विदेशियों को ये प्राप्त नहीं है। Next question seventy number question कह रहा है मंत्रिपरिषद की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? तो देखिए मंत्री परिषद की बैठकों की अध्यक्षता जो है वो आप लोगों का प्रधानमंत्री करता है। Option number A right answer हो जाएगा। मंत्री परिषदों की बैठकों की अध्यक्षता प्रधानमंत्री के द्वारा की जाती है और राष्ट्रपति केवल उन्हीं लोगों को मंत्री बना सकता है जिसकी सिफारिश प्रधानमंत्री करता है। प्रधानमंत्री अगर किसी की सिफारिश कर दे राष्ट्रपति के पास तो राष्ट्रपति उसको प्रधान राष्ट्रपति उसको मंत्री बना सकता है। ठीक है, मगर खुद से नहीं बना सकता है राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री के सिफारिश करने पर ही बना सकता है राष्ट्रपति किसी को भी मंत्री, ठीक है। और प्रधानमंत्री ही यह निश्चित करता है कि किसी मंत्री को कौन सा विभाग दिया गया है, ठीक है। प्रधानमंत्री ही यह निश्चित करता है कि किस मंत्री को कौन सा विभाग दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 18 नंबर क्वेश्चन कह रहा है गांधी जी का राजनीतिक गुरु किसे माना जाता है? तो देखिए गांधी जी का राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले को माना जाता है। Option number A right answer हो जाएगा। और महादेश देसाई जो है, ये महादेश देसाई गांधी जी के निजी सचिव थे पहले, ठीक है। महादेश देसाई आप लोग याद रखिएगा, एक नाम है महादेश देसाई, जो कि गांधी जी के निजी सचिव हुआ करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन 19 नंबर क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश किस आयु तक अपने पद पर बने रहते हैं? तो किस आयु तक अपने पद पर बने रहते हैं? तो पैंसठ वर्ष हो जाएगा। Option number B right answer. संविधान के अनुच्छेद 124(2 के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति आयु पैंसठ वर्ष है। कितनी तक है? तो लास्ट आप लोग का पैंसठ वर्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन 20 नंबर क्वेश्चन करा, भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों को निलंबित किया जा सकता है। सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान किया जा सकता है। Option number A right answer. भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों को निलंबित राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान किया जा सकता है। Option number A right answer. Next question 21 number question, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व राज्य का अनिवार्य तत्व नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा तत्व राज्य का अनिवार्य तत्व नहीं है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा प्रशासन। Option number B right answer हो जाएगा। प्रशासन जो है यह राज्य का अनिवार्य तत्व नहीं है। Option number B right answer हो जाएगा। और राज्य के चार अनिवार्य तत्व हैं, जिसमें आप लोग का आबादी, संप्रभुता, क्षेत्र और फिर आप लोग का कौन सा, हाँ देखिए जनसंख्या आता है, जनसंख्या, राज्य क्षेत्र, सरकार और फिर संप्रभुता आता है, ठीक है। Next question 22 number question, Luminous company के द्वारा भारत का पहला हरित ऊर्जा आधारित सौर पैनल कारखाना किस राज्य में बनाया गया है? तो देखिए उत्तराखंड में बनाया गया है। Option number B right answer हो जाएगा। लुमिनस कंपनी के द्वारा भारत का पहला हरित ऊर्जा आधारित सौर पैनल कारखाना को उत्तराखंड में बनाया गया है। और भारत का पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय मणिपुर में बनाया गया है, इसको भी याद रखिएगा। भारत का पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय मणिपुर राज्य में बनाया गया है। Next question 23 number question, निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद में विधि के समक्ष समता को अधिकार का प्रावधान है? कौन से अनुच्छेद में है? तो राइट आंसर हो जाएगा आप लोग का अनुच्छेद 14, option number A right answer. विधि के समक्ष समता का अधिकार अनुच्छेद 14 के अंतर्गत प्रावधान है और भारतीय संविधान में समता का अधिकार मौलिक अधिकारों के अंतर्गत अनुच्छेद 14 से लेकर के 18 में मध्य प्रावधान है। Next question 24 number question, भारत के महान न्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? आप लोग को अभी बतलाए हैं ऊपर, कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। Option number D right answer. Bharat के महान न्यायवादी की नियुक्ति जो है राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। Option number D right answer. Next question 25 number question, Gandhi ji को सबसे पहले राष्ट्रपिता किसने कहा था? सही आंसर हो जाएगा गांधी जी को सबसे पहले राष्ट्रपिता जो है सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। Option number B right answer हो जाएगा। गांधी जी को सर्वप्रथम सुभाष चंद्र बोस ने राष्ट्रपिता कह करके संबोधित किया था। अच्छा, इसके साथ साथ आप लोग याद रखिएगा कि ये जो Rabindranath Tagore option number A में दिया गया है, रविंद्रनाथ टैगोर ने महात्मा गांधी को सर्वप्रथम महात्मा कहा था। ठीक है, next question 26 number question कह रहा है, वह सुल्तान कौन था जिसने खलीफा के अधिकारों को मानने से इनकार कर दिया था? बहुत बार आप लोग को ये क्वेश्चन पढ़ा चुके हैं, अलाउद्दीन खिलजी था। कौन था? अलाउद्दीन खिलजी था। Option number A right answer. Alauddin Khilji ऐसा सुल्तान था जिन्होंने खलीफा के अधिकारों को मानने से इनकार कर दिया था। ठीक है, next question 27 number question, Bharat में लौह युग जुड़ा हुआ है। भारत में लौह युग जुड़ा हुआ है, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा इसका लौह युग जुड़ा हुआ है। तो देखिए चित्रित धूसर मृद भाड़ों के साथ में जुड़ा हुआ है। Option number A right answer हो जाएगा। भारत में सबसे पुराना लौह युग चित्रित धूसर मृद भांड में मृद भांड के साथ जुड़ा हुआ है। Option number A right answer हो जाएगा। और लोहा का भारत में प्रयोग सर्वप्रथम उत्तर वैदिक काल में हुआ था। इसको आप लोग जरूर याद रखिएगा। देखिए इस क्वेश्चन के साथ आप लोग का ये जो पॉइंट है, क्वेश्चन से ज़्यादा ये पॉइंट आप लोग का इंपॉर्टेंट है कि लोहा का भारत में प्रयोग सर्वप्रथम उत्तर वैदिक काल में हुआ। कब हुआ? तो उत्तर वैदिक काल में सर्वप्रथम लोहा का उपयोग किया गया था। Next question 28 number question, Ellora के प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण निम्नलिखित में से किस राज्य किस राजा ने किया था? तो देखिए ये भी क्वेश्चन आप लोग को बहुत बार बतला चुके हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा कृष्ण प्रथम राष्ट्रकूट ने किया था। Option number D right answer. Bharat Maharashtra के एलोरा में कैलाश मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण प्रथम ने किया था और यह मंदिर बेसर शैली में, में निर्मित है। कहाँ पर निर्मित है? तो यह मंदिर बेसर शैली में निर्मित है। और इसके साथ साथ याद रखिएगा कि एलोरा की गुफाओं का सर्वप्रथम उल्लेख फ्रांसीसी यात्री थेविनेट ने किया था। किसने किया था? तो थेविनेट ने पहली बार इसका उल्लेख किया था। Next question 29 number question, कह रहा है भारत में हरित क्रांति का एक और नाम है। तो भारत में हरित क्रांति का एक और नाम कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा आप लोग का, देखिए बीज उर्वरता और सिंचाई क्रांति है। Option number A right answer. Bharat में हरित क्रांति के तत्पर उन्नत किस्म के बीज उर्वरक और सिंचाई क्रांति से है। और हरित क्रांति शब्द, हरित क्रांति जो ये शब्द है हरित क्रांति, इसको याद रखिएगा कि हरित क्रांति शब्द अमेरिकी वैज्ञानिक विलियम गॉड की देन है। किसकी देन है? तो हरित क्रांति शब्द जो है अमेरिकी का वैज्ञानिक था, अमेरिका का एक वैज्ञानिक था जिसका नाम था विलियम गॉड, उसकी देन है। और कब दिया था? तो उन्नीस सौ अड़सठ में दिया था, 1968 में दिया था। और भारत में प्रथम हरित क्रांति की शुरुआत जो है उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ सड़सठ से माना जाता है। भारत में प्रथम हरित क्रांति की शुरुआत उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ ईस्वी से माना जाता है। Next question thirty number question, हाल ही अप्रैल हाल ही में अप्रैल 2023 में बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? तो देखिए बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति के रूप में मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पी को जोड़ा गया है। Option number D right answer हो जाएगा। ठीक है, हाल ही में अप्रैल 2023 में बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति के रूप में मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पी को चुना गया है। Option number D right answer हो जाएगा। अच्छा देखिए यहाँ पर जो है छुप्पी नहीं, यहाँ पर चुप्पी होना चाहिए, हमें जहाँ तक ध्यान है चुप्पी होना चाहिए सर, शहाबुद्दीन चुप्पी होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा सुधार कर लीजिए, चुप्पी होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन कर रहा है गोल्डन ग्लोब पुरस्कार और ऑस्कर अवार्ड विजेता गीत नाटू नाटू के रचनाकार हैं। तो देखिए नाटू नाटू के रचनाकार जो है एम एम किरावनी है। Option number A right answer हो जाएगा। Next question thirty two number question, जब कोई न्यायालय आदेश न्यायालय आदेश द्वारा किसी लोक प्राधिकारी को उसका कर्तव्य करने के लिए निर्देश देता है, यदि उसके कर्तव्य पूरा न करने से याचिकाकर्ता को क्षति पहुंचती है तो इसे निम्नलिखित में से कौन सी एक याचिका कहते हैं? तो इसे कौन सा याचिका कहा जाता है? राइट आंसर हो जाएगा परमादेश कहा जाता है। Option number C right answer हो जाएगा, परमादेश कहा जाता है। Next question thirty three number question, जिला न्यायाधीशों को कौन नियुक्त करता है? जिला न्यायाधीशों को कौन नियुक्त करता है? सही आंसर हो जाएगा संबंधित राज्य का राज्यपाल करता है। Option number B right answer. जिला न्यायाधीशों को कौन नियुक्त करता है? तो संबंधित राज्य का राज्यपाल करता है। Option number B right answer हो जाएगा। और राज्यपाल मुख्यमंत्री को तथा मुख्यमंत्री की सलाह से उनके मंत्रिपरिषद के सदस्यों की भी नियुक्ति करता है। Next question thirty four number question, रिचर्ड, रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार 2020 से सम्मानित होने वाले प्रथम भारतीय कौन है? तो प्रथम भारतीय पूछ रहा है कौन है, सही आंसर हो जाएगा जावेद अख्तर है। Option number D right answer. Richard Dawkins पुरस्कार 2020 में से सम्मानित होने वाले प्रथम भारतीय जावेद अख्तर बने हैं। Option number D right answer. Next question 35 number question, भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान साइमन कमीशन का प्रयोजन क्या था? तो सही आंसर हो जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के क्रियान्वयन, क्रियान्वयन की जांच पड़ताल करना था। Option number B right answer हो जाएगा। भारतीय स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान साइमन कमीशन का प्रयोजन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के कार्यकरण की जांच पड़ताल करना था। देखिए यहाँ पर जो है क्रियान्वयन नहीं कार्यकरण होना चाहिए, बहुत ज़्यादा बुक में टाइपिंग एरर दे देता है इसीलिए प्रॉब्लम होता है। यहाँ पर जो है 1919 के कार्यकरण की जांच पड़ताल करना था। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और देखिए कि साइमन कमीशन का गठन जो है 8 नवंबर 1927 को, कब? आठ नवंबर, 8 नवंबर 1927 को आप लोग का साइमन कमीशन, साइमन कमीशन का गठन 8 नवंबर 1927 को जॉन साइमन की अध्यक्षता में किया गया था। किसकी अध्यक्षता में? पहले तो याद रखिएगा कि 8 नवंबर 1927 को साइमन कमीशन की गठन किया गया था और किसकी अध्यक्षता में किया गया था? तो जॉन साइमन की अध्यक्षता में किया गया था। और इस आयोग के सभी सदस्य जो हैं अंग्रेज थे, इसीलिए इस कमीशन को श्वेत कमीशन भी कहा गया था। इसीलिए इस, इस आयोग के सभी जो थे सदस्य, तो सभी सदस्य आप लोग के अंग्रेज हुआ करते थे, इसीलिए इस सद-, इस सदस्य को, इस कमीशन को जो है श्वेत कमीशन भी कहा जाता था। Next question 36 number question, Dada Bhai Naoroji के द्वारा लंदन में ब्रिटिश जनता की राय को भारत के पक्ष में प्रभावित करने के लिए स्थापित संगठन का नाम क्या था? सही आंसर हो जाएगा ईस्ट इंडिया एसोसिएशन था। Option number D right answer हो जाएगा ईस्ट इंडिया एसोसिएशन। और दादा भाई नौरोजी ने ही धन निकासी का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। दादा भाई नौरोजी ने ही धन निकासी का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। Next question 37 number question, Bharat के प्रथम अंतरिक्ष यात्री राकेश शर्मा निम्नलिखित में से किस एक स्थान से अंतरिक्ष के लिए रवाना हुए थे? तो किस स्थान से अंतरिक्ष के लिए रवाना हुए थे? तो देखिए बेंगालुरु से रवाना हुए थे। Option number A right answer हो जाएगा। भारत के प्रथम अंतरिक्ष यात्री राकेश शर्मा बेंगालुरु से अंतरिक्ष में रवाना किए गए थे। और राकेश शर्मा भारतीय वायुसेना में विंग कमांड थे। राकेश शर्मा जो थे भारतीय वायुसेना में विंग कमांड थे। और राकेश शर्मा ने सोयूज, सोयूज टी इलेवन, कौन सा? तो सोयूज टी इलेवन से अंतरिक्ष की यात्रा किए थे। राकेश शर्मा ने सोयूज टी इलेवन से अंतरिक्ष की यात्रा किए थे और 3 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को राकेश शर्मा अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय बने थे। कब? 3 अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी को राकेश शर्मा अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय बने थे। Next question 38 number question, अप्रैल 2023 में किस कार्य हेतु किरीट पारिख समिति को मंजूरी दे, दे दी गई जिसमें 1 जनवरी 2026 से पुनः मूल्य निर्धारण स्वतंत्रता की सिफारिश की गई है? सही आंसर हो जाएगा गैस मूल्य निर्धारण। Option number B right answer हो जाएगा गैस मूल्य निर्धारण। Next question 39 number question, निम्नलिखित में से किस राज्य, किस एक राज्य की सीमा झारखंड से लगी हुई नहीं है? देखिए पूछ रहा है कि लगी हुई नहीं है, तो देखिए झारखंड की जो सीमा है वह आप लोग का मध्य प्रदेश के साथ नहीं लगी हुई है। Option number B right answer हो जाएगा। निम्न विकल्पों में से इन चारों में से मध्य प्रदेश की सीमा जो है झारखंड से नहीं लगती है और झारखंड सीमा की, झारखंड राज्य की जो सीमा है 5 राज्यों से होकर के लगती है। वो 5 राज्य कौन कौन से हैं? तो उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है, छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा है और पश्चिम बंगाल है। इन 5 राज्यों से झारखंड की सीमा जो है लगती है, मगर मध्य प्रदेश से नहीं लगती है। और झारखंड जो है 15 नवंबर 2000 ईस्वी को बिहार से अलग हुआ था, इसको याद रखिएगा। झारखंड 15 नवंबर 2000 ईस्वी को बिहार से अलग राज्य बना है। Next question 40 number question, Dhauli Ganga और अलकनंदा का संगम कहाँ पर होता है? तो देखिए धौली गंगा और अलकनंदा का जो संगम है विष्णु प्रयाग में होता है। Option number C right answer Vishnu Prayag है। Next question 41 number question, Subhash Chandra Bose ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को छोड़ने के बाद किस दल की स्थापना की थी? तो देखिए इन्होंने उस वक्त छोड़ करके फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किए थे। फॉरवर्ड ब्लॉक तो दल की स्थापना जो है सुभाष चंद्र बोस ने किया था और कब किया था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को छोड़ने के बाद इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किए थे। Option number B right answer हो जाएगा। सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी की गठन किए थे। ठीक है, कब? तो उन्नीस सौ nineteen, nineteen thirty nine, sorry, उन्नीस सौ उनचालीस, नाइनटीन थर्टी नाइन हो जाएगा। Next question 42 number question, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र की 28वीं वार्षिक बैठक कॉप 28 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? बहुत बार आप लोग को बतला चुका है, संयुक्त अरब अमीरात में किया जाएगा। Option number B right answer हो जाएगा। जलवायु परिवर्तन का जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र की 28वीं वार्षिक बैठक कॉप 28 का आयोजन जो है संयुक्त अरब अमीरात में किया जाएगा। और कॉप 27, इससे पहले आप लोग का कॉप 27 सम्मेलन का आयोजन नवंबर 2022 में मिस्र में, कहाँ पर? तो मिस्र में किया गया था। Next question 43 number question, निकासी सिद्धांत यानी कि ड्रेन थ्योरी का शिल्पी और poverty and un British rule in India नामक पुस्तक का लेखक कौन था? तो सही आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी थे। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस बुक इस पुस्तक इस पुस्तक के रचयिता कौन थे? ए, मतलब कि इस पुस्तक के लेखक कौन थे? तो दादा भाई नौरोजी थे। Option number A right answer. Next question 44 number question, सविनय अवज्ञा आंदोलन निम्नलिखित में से किस एक के साथ शुरू हुआ? तो किस एक के साथ सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ था? तो देखिए नमक सत्याग्रह के साथ जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत नमक सत्याग्रह के साथ शुरू हुआ था। Next question 45 number question, Jayaprakash Narayan निम्नलिखित में से किस एक से संबंधित थे? जयप्रकाश नारायण निम्नलिखित में से किस एक से संबंधित थे? तो सही आंसर हो जाएगा इसका, देखिए कांग्रेस समाजवादी दल यानी कि Congress socialist party. Option number C right answer, Congress Samajwadi Dal का संबंध जो है जयप्रकाश नारायण से है। और 11 अक्टूबर को जयप्रकाश नारायण का जन्म भी मनाया जाता है। 11 अक्टूबर को जयप्रकाश नारायण का जन्मदिन मनाया जाता है। Next question 46 number question, Subhash Chandra Bose का आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 संस्थान श्रेणी में किस क्षेत्र किसे दिया गया था? तो सही आंसर हो जाएगा किसे दिया गया था, राइट आंसर हो जाएगा आप लोगों का, देखिए ओडिशा राज्य आपदा प्रबंधक प्राधिकरण को दिया गया था और फिर लुंगलेई फायर स्टेशन मिजोरम को भी दिया गया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधक पुरस्कार 2023 संस्थागत श्रेणी में उड़ीसा राज्य आपदा प्रबंधक प्राधिकरण तथा लुंगलेई फायर स्टेशन मिजोरम को दिया गया था। Next question 47 number question कह रहा है निम्नलिखित में से कौन एक क्षेत्र के आधार पर सबसे बड़ा है? तो देखिए क्षेत्र के आधार पर सबसे बड़ा दिल्ली है। Option number C right answer. देखिए 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली है एवं न्यूनतम जनसंख्या वाला केंद्र शासित प्रदेश जो है लक्षद्वीप है। Next question 48 number question, कह रहा है हिंद महासागर में डिएगो गार्सिया द्वीप में निम्नलिखित में से किस एक देश का सैन्य अड्डा है? तो सही आंसर हो जाएगा किस देश का है? तो संयुक्त राज्य अमेरिका का है। Option number D right answer हो जाएगा। हिंद महासागर के डिएगो गार्सिया द्वीप में संयुक्त राज्य अमेरिका का सैन्य हवाई अड्डा है। Option number D right answer हो जाएगा। और कर्क रेखा जो है हिंद महासागर की उत्तरी सीमा से है। कर्क रेखा हिंद महासागर की उत्तरी सीमा है, इसको भी याद रखिएगा। Next question forty nine number question, Magadh की प्रथम राजधानी कौन सी थी? मगध की प्रथम राजधानी कौन सी थी? सही आंसर हो जाएगा देखिए राजगृह थी, यानी कि Girivraja. Option number C right answer हो जाएगा। Next question fifty number question, Bihar में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन हुआ? तो किस स्थान पर हुआ था? सही आंसर हो जाएगा गया में हुआ था। आप सभी को पता होना चाहिए कि 1922 में गया में आयोजित अधिवेशन रा-, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अड़तीसवां अधिवेशन था। ठीक है, कौन सा अधिवेशन था? तो अड़तीसवां अधिवेशन था। Next question fifty one number question, वायु की क्षैतिज गति से होने वाले ऊष्मा के अंतरण को कहते हैं। तो क्या कहते हैं? सही आंसर हो जाएगा अभिवहन कहते हैं। Option number A right answer हो जाएगा अभिवहन कहते हैं। Next question fifty two number question, आयनीकरण ऊर्जा के आवर्ती रुझानों के आधार पर किस तत्व में सर्वाधिक आयनीकरण ऊर्जा होती है? तो किस तत्व में होती है? सही आंसर हो जाएगा हीलियम में होती है। Option number A right answer हो जाएगा हीलियम तत्व में से तत्व में सर्वाधिक आयनीकरण ऊर्जा होती है। और आयनन ऊर्जा को इलेक्ट्रिक वोल्ट यानी कि ईवी, इलेक्ट्रिक वोल्ट यानी ईवी में या फिर जूल प्रति मोल में व्यक्त किया जाता है। Next question 53 number question, मानव के कुल रक्त आयतन में प्लाज्मा का प्रतिशत लगभग कितना होता है? सही आंसर हो जाएगा आयतन में प्लाज्मा का प्रतिशत जो है लगभग आप लोग का, उम, लगभग 55% होता है। ठीक है, option number C right answer हो जाएगा इसका। मानव के कुल रक्त आयतन में प्लाज्मा का भाग जो है लगभग 55% होता है और शेष जो भी बचते हैं 45% में रुधिर कणिकाएं होती है। ठीक है, next question 54 number question, जीवाणु यानी कि बैक्टीरिया कौन सी बीमारी पैदा करने वाले जीव हैं? तो कौन सी बीमारी को पैदा करने वाले जीव हैं? सही आंसर हो जाएगा देखिए तपेदिक होगा, यक्ष्मा यानी तपेदिक। Option number D right answer हो जाएगा। यक्ष्मा तपेदिक बीमारी जीवाणु के द्वारा होता है। Next question 55 number question, काला जार ज्वर का संचरण होता है। काला ज्वार, काला जार ज्वर का संचरण होता है। सही आंसर हो जाएगा देखिए सिकता मक्खी के काटने से होता है। Option number C right answer. काला ज्वर का संचरण जो है सिकता मक्खी के काटने से होता है।
अच्छा, इसके साथ आप लोग याद रखिएगा कि मलेरिया जो है, बहुत बार ये क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन से ज़्यादा जो है ये पूछा हुआ है कि मलेरिया जो है किसके काटने से होता है। तो मलेरिया मादा मच्छर एनीफ्लीज होती है। क्या नाम होता है? एनीफ्लीज, जो कि मादा मच्छर होती है, उसके काटने से मलेरिया फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 56 नंबर क्वेश्चन, भारी मोटर वाहनों के लिए डीजल तेल अधिक पसंद किया जाता है क्योंकि, तो देखिए क्यों किया जाता है, क्योंकि उसमें अधिक क्षमता होती है और उससे ईंधन की भी बचत होती है। Option number C right answer. भारी मोटर वाहनों के लिए डीजल तेल अधिक पसंद किया जाता है क्योंकि इसमें अधिक क्षमता होती है और इससे ईंधन की भी बचत होती है। और डीजल ईंधन जो है पेट्रोल ईंधन के अपेक्षाकृत अधिक प्रदूषण उत्पन्न करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 57 नंबर क्वेश्चन, जब लोहे में जंग लगता है तो उसका भार, तो उसका भार जाहिर सी बात है कि बढ़ता है। Option number A right answer. जब लोहे में जंग लगता है तो उसका भार जो है बढ़ता है और लोहे में जंग लगना एक रासायनिक परिवर्तन है। लोहे में जंग लगना एक रासायनिक परिवर्तन है। नेक्स्ट क्वेश्चन 58 नंबर क्वेश्चन, किस ग्रह या चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल से मुक्त होने और कक्षा में मुक्त होने और कक्षा में प्रवेश करने के लिए किसी वस्तु को जिस गति से यात्रा करनी चाहिए उसे क्या कहा जाता है? उसे क्या कहा जाता है? सही आंसर हो जाएगा पलायन वेग कहा जाता है। Option number A right answer हो जाएगा। किसी ग्रह या चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल से मुक्त होने और कक्षा में प्रवेश करने के लिए किसी वस्तु को जिस गति से यात्रा करनी चाहिए उसे क्या कहा जाता है? तो पलायन वेग कहा जाता है। Option number A right answer. अच्छा, पृथ्वी का पलायन वेग का मान जो है कितना है अगर पूछ दे तो याद रखिएगा कि पृथ्वी का पलायन वेग का मान जो है ग्यारह पॉइंट टू किलोमीटर पर सेकेंड है। कितना है? ग्यारह पॉइंट टू किलोमीटर पर सेकेंड है। और चंद्रमा का पलायन वेग जो है यह two point thirty eight minute per second है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 59 नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी गैस फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में प्रयोग की जाती है? तो फलों को पकाने के लिए एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। Option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 60 नंबर क्वेश्चन, जब ध्वनि उत्पन्न करने वाला स्रोत ध्वनि से अधिक चाल से गति करता है तो हवा में आघात तरंगें उत्पन्न होती है। इस आघात तरंगों के द्वारा निर्मित अत्यंत तीखी और तेज ध्वनि क्या कहलाती है? सही आंसर हो जाएगा सोनिक बूम कहलाती है। Option number D right answer हो जाएगा। और ये हमारे कानों को आंशिक या फिर पूर्ण रूप से बहरा कर सकती है। ठीक है, ये हमारे कानों को बहरा कर सकती है। Next question 61 number question, ये ध्वनि सोनिक बूम जो है इससे हम लोग बहरे भी हो सकते हैं, ठीक है, याद रखिएगा इसको। ये हमारे सोनिक बूम हमारे कानों को आंशिक और पूर्ण रूप से बहरा कर सकती है। Next question 61 number question, नीचे लिखी कौन सी प्रक्रिया वायु को प्रदूषित नहीं करती है? तो देखिए इन चारों में से बतलाना है कि कौन सी प्रक्रिया जो है वायु को प्रदूषित नहीं करती है। तो सही आंसर हो जाएगा प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया जो है वायु को प्रदूषित नहीं करती है। Option number B right answer हो जाएगा। Next question 62 number question, किसी व्यक्ति की देखी जा सकने वाली विशेषताएं जैसे कि ऊंचाई, आंखों का रंग और रक्त प्रकार आदि को किस नाम से जाना जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा समलक्षणी नाम से जाना जाता है। Option number A right answer हो जाएगा। Next question 63 number question, galvanometer के द्वारा पता लगाते हैं। तो देखिए गैल्वेनोमीटर मीटर के द्वारा जो है विद्युत धारा को पता लगाया जाता है। Option number C right answer हो जाएगा। गैल्वेनोमीटर के द्वारा विद्युत धारा का पता लगाया जाता है। Next question 64 number question, प्रकाश तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे हैं क्योंकि, तो देखिए प्रकाश तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे हैं क्योंकि उन्हें ध्रुवित किया जा सकता है, क्योंकि उन्हें ध्रुवित किया जा सकता है। Option number D right answer हो जाएगा। Next question 65 number question, लार ग्रंथियों के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम उत्पादित होता है? तो देखिए लार ग्रंथियों के द्वारा टाइलिन एंजाइम उत्पादित होता है। कौन सा? Ptyalin enzyme. Option number B right answer हो जाएगा। और टाइलिन जो है यह भोजन में उपस्थित स्टार्च को सरल कार्बोहाइड्रेट्स में बदलता है। Next question 66 number question, निम्नलिखित विटामिनों में से किसकी हीनता यानी कि डिफिशियंसी से मूत्र में बढ़ी हुई कैल्शियम आयन की हानि होती है? सही आंसर हो जाएगा विटामिन डी के कारण। Option number D right answer हो जाएगा। विटामिन डी की कमी से मूत्र में बढ़ी हुई कैल्शियम आयन की हानि होती है। अच्छा, इसके साथ आप लोग सभी का याद रखिएगा कि देखिए ये जो है विटामिन ए से आप लोग का विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग जो है रतौंधी हो जाएगा। और विटामिन, विटामिन सी जो यहाँ पर दिया गया है तो देखिए विटामिन सी से आप लोग का स्कर्वी यानी कि मसूड़े का फैलना जो है ये सब आप लोग का विटामिन सी के कमी के कारण से होता है। Next question 67 number question, मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन उन प्रतिपिंडों का निर्माण करती है जो प्रतिरक्षा यानी कि इम्यूनिटी के लिए जिम्मेदार है? सही आंसर हो जाएगा देखिए डब्ल्यू बी सी होना चाहिए, white blood cell. Option number D right answer हो जाएगा। श्वेत रक्त कोशिकाएं यानी कि व्हाइट ब्लड सेल का मुख्य कार्य शरीर को संक्रमण से सुरक्षा प्रदान करना है। Next question 68 number question, निम्नलिखित में से कौन बायोगैस यानी कि गोबर गैस का एक प्रमुख घटक है? तो देखिए गोबर गैस का एक प्रमुख घटक मीथेन है। Option number D right answer हो जाएगा, मीथेन है। Next question 69 number question, निम्नलिखित में से कौन सा एक अग्निशामक में प्रयुक्त होता है? तो देखिए अग्निशामक में प्रयुक्त होता है वो कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा खाने का सोडा, बेकिंग सोडा जो है यह अग्निशामक में प्रयुक्त होता है। Option number A right answer हो जाएगा। Next question 70 number question, निम्नलिखित में से किस में हीमोग्लोबिन की प्रतिशतता यानी कि प्रतिशत अधिक होती है? तो देखिए किसमें हीमोग्लोबिन की प्रतिशत अधिक होती है? तो पुरुष में होती है। Option number C right answer हो जाएगा। वयस्क मनुष्य में हीमोग्लोबिन की प्रतिशत अधिक होती है और हीमोग्लोबिन जो है वो रेड कलर का होता है, ठीक है, लाल रंग का हीमोग्लोबिन होता है और हीमोग्लोबिन को श्वसन वर्णक भी कहा जाता है, हीमोग्लोबिन को श्वसन वर्णक भी कहा जाता है। Next question 71 number question, निम्नलिखित में से कौन सा एक जल में घुलनशील विटामिन है? तो जल में कौन सा एक घुलनशील विटामिन है? राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जल में पूछ रहा है ना कि कौन सा घुलनशील विटामिन है, तो आपका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर सिर्फ विटामिन सी दिया गया है, मगर याद रखिएगा आप लोग कि जल में घुलनशील विटामिन विटामिन बी और सी दोनों होता है। यहाँ पर बी नहीं है, सिर्फ सी है, तो राइट आंसर हो जाएगा विटामिन सी, ठीक है, option number B right answer हो जाएगा। और वसा में घुलनशील विटामिन विटामिन ए है, विटामिन डी, विटामिन ई भी होता है और विटामिन के, ये चार जो है वसा में घुलनशील होता है और विटामिन ई और विटामिन सी ये जो है जल में घुलनशील होता है। Next question 72 number question, एक दिन में किसी सामान्य व्यक्ति के किडनी से किडनी में से होकर के कितना लीटर रक्त गुजरता है? तो देखिए किडनी में से होकर के एक दिन में 170 लीटर रक्त होकर के गुजरता है। Option number C right answer हो जाएगा। एक दिन में किसी सामान्य व्यक्ति के किडनी में से होकर के लगभग 170 लीटर रक्त गुजरता है। Next question 73 number question. अच्छा, इसके साथ थोड़ा सा आप लोग ये भी याद रखिएगा कि किडनी का जो भार होता है यह मनुष्य में लगभग 140 ग्राम होता है। कितना होता है? तो 140 ग्राम किडनी का लगभग भार होता है, वजन होता है। Next question 73 number question, निम्नलिखित में से किसकी या फिर किनकी गति प्रकाश की गति के बराबर होती है? तो किसकी गति होती है प्रकाश की गति के बराबर? राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर सभी होना चाहिए, एक्स किरणें, वाई, वाई किरणें, पराबैंगनी किरणें सभी हो जाएगा, उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, एक्स किरणें, वाई किरणें तथा पैराबैंगनी किरणें की गति जो है प्रकाश की गति के बराबर होती है, option number D right answer हो जाएगा, सभी की गति जो है प्रकाश के गति के बराबर होती है। Next question seventy four number question, देखिए साथियों आप लोग इसको सॉल्व करिएगा तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आप लोग का option number B. Next question seventy five number question, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु ऊष्मागतिकी के सिद्धांत पर कार्य करती है? तो सही आंसर हो जाएगा आप लोग का steam iron, option number D right answer हो जाएगा। स्टीम आयरन वस्तु ऊष्मा गतिकी के सिद्धांत पर कार्य करती है, option number D right answer. साथियों यहाँ पर हम लोग का आज का क्लास खत्म हो गया, twenty four number seventy twenty four तक सेट हम लोग का कंप्लीट हो गया, यानी कि रुक्मणी पब्लिकेशन का हमने दो बुक कंप्लीट कर लिया। पहले एक क्वेश्चन बैंक था और ये दूसरा जो था टेस्ट सीरीज था विथ डिस्कशन के साथ, दोनों हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। और आज से हम लोग जो है हम लोग का क्लास जो है कंटिन्यू कर देंगे। आप लोग का जो ज्ञान बिंदु जीएस अकेडमी के द्वारा पेड कोर्सेज में कराया जा रहा है बीएसएससी का कोर्स, उसको हम आज से कंप्लीट कर देंगे, स्टार्ट करवा देना है सेकेंड पार्ट से। और देखिए इसका जो भी है आगे इस बुक का जो भी जैसे क्वेश्चन दिया है मैथ रीजनिंग से टोटल हम आप लोग को पीडीएफ में अपलोड एक ही में जोड़ दिए हैं, पीडीएफ में टोटल जो है क्वेश्चन एक ही में एक ही पीडीएफ में कर दिए हैं। आप लोग को टेलीग्राम पर फ्री में उपलब्ध करा दी कराया जाता है, आप लोग टेलीग्राम से जरूर जुड़िएगा ताकि सभी का पीडीएफ आप लोग लेकर के एक बार अच्छे से सेट को कंप्लीट कर सकें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।